तो चलिए आज हम लोग सिंपल इक्वेशंस की बात करेंगे और ये वैदिक के हिसाब से बात करें तो परावर्तीय, ठीक है, परावर्तीय सूत्र से बनेगा। वैसे जैसे सिंपल इक्वेशंस की बात करते हैं दो वेरिएबल के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी फील्ड में काम कर रहे हो, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, हर जगह पे ये काम आता है, ठीक है। तो एक सिंपल एग्जांपल से मैं शुरू करता हूँ और वहाँ से काम बना देते हैं, है ना। तो मान लो कि एक कुछ ऐसा लिखते हैं two x plus three y, two x plus three y equals to eight, ऐसा लिख दिया, और four x plus five y, ठीक है, four x plus five y ले लेते हैं, ठीक, इस तरह से वो चल पड़ेगा फोर्टीन। तो दो वेरिएबल्स हैं अपने पास, वी हैव टू वेरिएबल्स। अब हमें ज़रूरत किस चीज़ की पड़ेगी, हमें या तो x चाहिए और y चाहिए, या दोनों चाहिए, या तो हमें x चाहिए या तो y चाहिए या दोनों चाहिए होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग x कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, x कैलकुलेट करेंगे। तो x जब कैलकुलेट करना है तो मेथड समझना, जो न्यूमरेटर होगा, न्यूमरेटर के लिए क्या है ये देखिएगा। न्यूमरेटर के लिए लाल से जो लिखा मैंने ये न्यूमरेटर के लिए लिखा, मतलब y के कोफिशिएंट्स और इंडिपेंडेंट नंबर, y के कोफिशिएंट और इंडिपेंडेंट नंबर, ये रूल याद रखना है कि x इधर आ गया तो y को सजा दिया इधर, तो मतलब इसका कहने का मतलब थ्री इंटू फोर्टीन जाएगा पहले, माइनस एट इंटू फाइव, ठीक है, three into fourteen into eight into minus eight into five, ये न्यूमरेटर की बात होगी। न्यूमरेटर की अगर हम बात करें तो ये बनेगा, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से समझना है। क्या किया, x वाले को लाइन को ही छोड़ दिया, इसको हमने छुआ ही नहीं, x वाले लाइन को एज इट इज रख दिया, y को छुआ। तो y वाले से क्या किया, क्योंकि x कैलकुलेट कर रहे थे तो ऊपर वाले y का कोफिशिएंट दूसरे के इंडिपेंडेंट से क्रॉस, एंड ऊपर वाले का अब इंडिपेंडेंट नीचे वाले के y के कोफिशिएंट से हुआ। अब बात आती है डिनोमिनेटर की, तो डिनोमिनेटर में जब जाएंगे, देखना न्यूमरेटर क्या लिखा कैसे लिखा ये बिल्कुल साफ हो गया। डिनोमिनेटर में क्या जाएंगे, यहीं पे डिनोमिनेटर में जाएंगे तो वो इधर ही आएगा, तो इधर ही आएगा, तो इसको मैं ब्लैक से लिख रहा हूं, है ना, यू, मतलब इंडिपेंडेंट को छूना ही नहीं है। तो ये इधर से एक बूंदी दिखा रहा हूं, मतलब पहले ये लिखना है, एक बूंदी, एक बूंदी दिखा हुआ, पहले ये चला था, फिर ये दो बिंदी, तो एक बिंदी, तो थ्री इंटू फोर, बात समझ आ रही है, पहले क्या थ्री इंटू फोर, अब क्या करेंगे, दो बिंदी इधर, वन टू, तो दो बिंदु इधर, तो टू इंटू फाइव। मेरी बात समझ रहे क्या किया? ये पैटर्न बना लेना, एक बार पैटर्न समझ आ गया तुम फटाफट करने लग जाओगे। एक्स निकालना था तो एक्स के कोफिशिएंट को छुआ ही नहीं as far as the numerator is concern. Independent numbers and y का coefficient, cross multiplication with subtraction. हम सभी, अ, वैदिक में इन चीजों से फेमिलियर हैं क्योंकि हम लोग निखिलम से आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है जी। तो ये आ गया, अब ये x निकल गया, तो अब ये तुरंत लिख सकते हैं, अच्छा 42 माइनस 40 मतलब 2, 12 माइनस 10 मतलब 2, 1, इतना आसान था। अब इसको एलिमिनेशन मेथड लगाते, फलाना ढिमाना करते, हाँ बट शुरुआत में तो मुश्किल लगेगा क्योंकि एक बार जब तक आप इस पर प्रो नहीं बन जाते प्रैक्टिस करके तब तक तो मज़ा नहीं आने वाला है, ठीक है। अब जब हम y की बात करेंगे, हाँ ख्याल रखिएगा, ये जो निकाला डिनोमिनेटर आपने, डिनोमिनेटर, ये डिनोमिनेटर दोनों के लिए वैलिड है, x के लिए भी और y के लिए भी, तो ये एक अच्छी चीज है, मतलब ये जो ऑपरेशन है ये दोनों के लिए, ब्लैक वाला दोनों के लिए चलेगा, ठीक है। अब देखो जब हम y की बात करेंगे तो फिर से मैं एक लिख ही देता हूं, फिर से बनाता हूं, ताकि ये था x के लिए operation two x three y, pattern समझ गए तो तुरंत खेल हो जाएगा, है ना। फोर एक्स फाइव वाई, जब तुम x कैलकुलेट कर रहे थे तो y को छोड़ दिया था, तो बिल्कुल वही करो ना, y कैलकुलेट करना है तो ठीक है, जब x निकालना था तो y को छोड़ दिया, जब y निकालना है तो y को छोड़ दिया, सॉरी x निकालना था तो x को छोड़ दिया था, हमने इन दोनों को ऑपरेट किया था, जब y निकालना है तो y को छोड़ देंगे, बाकी डिनोमिनेटर तो बिल्कुल वैसा ही है। तो अगर इस हिसाब से देखेंगे तो अब देखना, y निकालना है तो y को छोड़ दिया, y निकालना है तो y को छोड़ दिया, यहां से सीधे चले हम यू, पहला पैटर्न सिमिलरिटी दिख रहा है, ये इधर आया था, x निकालना था इसलिए x को छोड़ दिया था, अब देखो फिर ये सीधा ऐसा गया, खत्म, न्यूमरेटर मिल गया हमें, eight into four minus fourteen into two upon denominator जो होगा वो वही होगा, वो यही कॉपी हो जाएगा, यही इधर आ जाएगा। तो कितना आया था, ये 2 आया था, 2 ही कॉपी होकर के इधर पहुंच गया, ठीक है, ये लिख दिया मैंने। 32 माइनस ट्वेंटी एट, तो 32 माइनस ट्वेंटी एट लिखेंगे फोर अपॉन टू आ गया। अच्छा, फॉर 28 ना लिखते हुए मैं इसको 14 इंटू टू लिखता हूं ताकि आपको ऑपरेशन का ख्याल रहे कि क्या क्या ऑपरेट हुआ। 14 इंटू टू सिंपल सी चीज़ है, 2। तो इस इक्वेशन की अगर बात करेंगे तो एक्स भी टू वाई भी टू, ये बहुत हैंडी हो सकता है ये मेथड जब भी हम, ठीक है, एक्स भी टू एंड सॉरी एक्स जो हमारा 1 था, एक्स वन एंड वाई टू, ठीक है, एक्स वन आया और वाई टू लिख सकते हैं। तो बहुत हैंडी हो सकता है अगर हम लोग, अ, अलग-अलग जगहों पे इसको यूज़ करना सोचे। तो फिर से मैं एक बार आपको याद दिलाने के लिए कोशिश करता हूँ कि जब भी लिखना हो ऐसा तो आपको क्या करना है, कुछ भी है, आ, A X B Y C D X E Y डी कुछ है। जब x निकालना हो इसको भूल जाइए, जब x निकालना हो इसको भूल जाइए। क्या करना है, ये मल्टीप्लाई हुआ माइनस ये मल्टीप्लाई, खत्म कहानी, ये न्यूमरेटर हो गया। फिर क्या हो गया, ये मल्टीप्लाई हुआ माइनस ये मल्टीप्लाई हुआ, डिनोमिनेटर हो गया। एग्जैक्टली भाई जब y कैलकुलेट करना हो तो y को भूल जाएंगे, तो ये इधर और ये इधर। तो मैं इसकी अभी प्रैक्टिस कराऊंगा, थोक में प्रैक्टिस कराऊंगा, आप एकदम से परफेक्ट हो जाएंगे। तो मुझे लगता नहीं कि कोई परेशानी होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, बट प्रैक्टिस इसकी जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर।